एक्जाम्स ना एक फीलिंग है एक कनेक्ट है जो तुम्हारा कभी अगर बैठा नहीं तो एक्जाम कभी अच्छा जाएगा नहीं हमारे याँ पे इंडिया में एक्स्क्लूजिवली देखा जाए तो एक्जाम्स को सीधर रेलेट कर दिया जाता है पड़ाई से लेकिन मैं जानता हूँ कि कितने सारे फैक्टर्स तुम्हें परसनली फेस करने पड़ते हैं जब तुम्हारे वो एक पॉजिटिव फीलिंग लाके जो तुम्हें आज फील करना बहुत जादा जरूरी है सोचो अगर इस वीडियो से तुम अच्छा फील करो जाके मोटिवेटेड होके पढ़ने बैट जाओ कितना सक्सेस्फुल रहेगा ये वीडियो क्योंके ना मैं फिफ्ट मेंसे जो मैं मीम बनूँगा सीरीज लेके आ रहा हूँ मैं हर उस बच्चे के लिए लेके आ रहा हूँ जिसका अधिकार है अच्छे मांक से स्कोर करना जिसका अधिकार है एक प्रॉपर टाइम टेबल जिसको पता होना चाहिए जिसका अधिकार है सही guest paper मिलना, एक सही workshop मिलना मतलब आज इसे किसी ने अगर तुमारी उंगली पकड़ ली और end exam तक तुम्हें लेके चला गया, तुम्हारे marks पक्के है और भाई तुम्हारा वही बनना चाहता है तो लेकिन यार ये जो friends का, family का pressure आता है उस सो related मैंने कुछ 5 point बनाए मैं चाहता हूँ तुम्हारे साथ discuss करूँ और अगर तुम उनमे से किसी भी एक point से relate कर पाओ तो मुझे comment करके जरूर बताना तो भाई, इस साल मैं meme बनूंगा का motto क्या है या तो छपना है, या तो छपना है पाँच मैं को मैं सब बराबर करने आ रहा हूँ फिर चाहे तुम्हारे friends कोई भी बात करते हो तुम्हारी family कुछ भी बात करती हो मतलब pressure तो पढ़ता ही है ना दिमाग पे उसी चीज़ को feel करो जरा और सोचो, कि जो मैं तुम्हें अभी बताने वाला हूँ तुम उससे relate कर पाते हो या नहीं जैसे तुम्हारे friends कहते है भाई मेरा तो पता है दो बार revision हो गया है तुर अभी तक syllabus पूरा नहीं हुआ डरने की जरूवत ही नहीं है what matters is कि अभी आज से तुम क्या मेहनत करते हो exam से एक रात पहले तुम कौन सा paper solve कर रहे हो क्या मेरा दिया हुआ guest paper solve कर रहे हो क्या workshop मेरी attend की है अगर ये basic चीजें की है क्या हर दिन जो मैं पढ़ा रहा हूँ मेरे पर भरोसा करके वो time table follow करोगे तुम 5th of में से अगर हा तो जिस दोस्त ने तुमारे दो बार revision किया होगा और तुम same level पर आ जाओगे क्योंकि hard work से सब कुछ नहीं लिया जाता है अगर hard work से सब कुछ आता होता तो गधा राजा होता, share नहीं होता that means मैं तुमें समझा रहा हूँ 5th of में से एक proper strategy proper दिमाग यूज कर लिया workshop अटेंड कर लिया, guest paper कर लिया अगले दिन paper दे के आना और comment करना बोलना बिगड़ गया बाबजी आपने तो गलत बताया था होगा ही नहीं possibility नहीं है पिछले 12-13 साल से same चीज कर रहा हूँ और अच्छे अच्छे बच्चों का पढ़ाने की वीडियो से लेकर motivational वीडियो से लेकर guest paper से लेकर workshop हर एक चीज तुमें मिलेगी तो तुम लोग बराबर हो जाओगे चाहे तुम हो चाहे तुम हो चाहे तुमारा friend हो preboards में friend ने ज़्यादा score कर लिया, क्या फायदा हो गया अगर preboard में ज़्यादा score हो भी गया और boards में नहीं आये तो तो लंका डूब गई सब बराबर हो गया जितनी महनत की थी, जितना revision किया तो सब ले गया एक ही जगे पे रह गया सब नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता preboard से अगर उसने score कर भी लिया है उसको बोलो भाई, तेरे लिए बहुत अच्छी बात है मैं नहीं कर पाया, लेकिन अब मेरे साथ भाईया है, commerce बाबा है और मैं 4 के दिखाऊँगा इस बार board exams में क्योंकि मेरे पास time table है क्योंकि मेरे पास हर दिन का daily content है क्योंकि मेरे पास workshop है क्योंकि मेरे पास guest papers है फिर आजाते third point पे I have no one to guide or teach ये सबसे बड़ा factor है जिससे 5-10% तुम lose करते हो कोई guide करने वाला नहीं, कोई teach करने वाला नहीं पढ़ाने वाला नहीं, है ना और जो दूसरे तुमारे दोस्ते है या वो तो special अपने favorite बने बैठे टीचर के तुमारे पास कोई नहीं बचा तो मैंने बोला तो, मैं हूँ तुमारे लिए मैं तुम्हें guide कर रहा हूँ हर वो बच्चा जो ये feel करता है कि उसको कोई बताने के लिए नहीं है मैं बस तुमसे ये कह रहा हूँ कुछ नहीं मांग रहा सिर्फ YouTube पर आओ, मैं नहीं बोल रहा, like करो यार मैं बस इतना कह रहा हूँ comment करके अपनी story बताओ मुझे जानना है कि तुमारे अंदर क्या feeling है बस उतना कर दो मैं उसको देखकर तुमारे लिए videos बना दूँगा मैं तो इतना बोल रहा हूँ तुमारे comment पढ़के videos बनाऊँगा ये भी video एक comment पढ़के ही मैंने बनाया है तो कोशिश करोगी तुम comment करो मुझे बताओ तुमारी story मैं तुमारे लिए खड़ा हुआ हूँ ये एक महिने के लिए क्योंकि ये वो crucial month है जिससे तुम मुझे जिंदगी भर्याद रखोगे वो बंदा end में आया मेरी जिंदगी बना के चला गया फिर आते है fourth point पे माबाप दोस्त का example देते रहते पढ़ने का फिर मनी नहीं करता exactly point यही है तुमने अपने दिमाग में क्या बना रखा है तुम तो माबाप के लिए पढ़ रहे हो तुम तो दोस्त महले के लिए पढ़ रहे हो तुम ये नहीं समझते हो तुम किसी के लिए नहीं पढ़ रहे हो तुम हर रोज जो पढ़ाई कर रहे हो वो अपने आपको एक better person, एक better इंसान बनाने के लिए कर रहे हो सारे odds के against में जाके इतनी महनत कर रहे हो कोई demand नहीं है तुमारी, घर पे रहते हो, किताबे खोलके पढ़ते रहते हो कोई ऐसी बहुत social life नहीं है तुमारी, सिर्फ तुम महनत करना जानते हो सोचो सागर महनत का एक positive result निकाल लिया, तुम हर बार एक negative situation से positive इंसान बन के निकलोगे कितनी अच्छी बात है यार, कितनी अच्छी बात है आज तुम्हारे माबाप अगर तुम्हें लगता है कि तुम्हारे against नहीं, वो तुम्हें सिखा रहे हैं कि ये दुनिया बहुत जालिम है हम तो बहुत कम जात्ती कर रहे हैं तुम पे, बाहर निकलोगे यही सब कुछ भरा पड़ा हुआ है So take it in a positive manner, take it in a very good manner कि अगर तुम्हारे दोस समझे आगे है तो तुम्हें फिकर होनी चाहिए क्योंकि दौड लगी हुई है, भारत में गरीबी देख लो कितनी है, इस दौड में अगर पीछे रह गया तो पीछे ही रह जाओगे आज घर के comfort में हो, अपना best दो, कोई तुम्हें नहीं रोग सकता फिर आ जाते हैं 5th point पे, दोस ने तो 3-4 बार sample paper भी कर लिए sample paper भी करके बैढ़ गया 3-4 बार, क्या फर्क पड़ गया? क्या फर्क पड़ गया? ऐसा कुछ बहुत खास फर्क पड़ गया हो, तो मैं भी जान लूँ, नहीं होता कुछ भी मैं भी topper रहा हूँ, मेरे students भी topper रहे हैं, और जितने toppers रहे हैं, जितनों ने मेरी बात मानी है ध्यान से सुनना, मैं तुमारी आँखों में देखके बात कर रहा हूँ, जितनों ने भी मेरी बात मानी है, जितनों ने भी मेरी बात सुनी है मैंने हमेशा उन्हें यही बोला है, दो सैंपल पेपर से जादा करने ही नहीं है, maximum चले जाओ तो तीसरा फिर से बोल रहा हूँ, दो सैंपल पेपर से जादा करने ही नहीं है, maximum चले जाओ तो तीसरा जो इन तीन से ज़ादा करता है उसके marks negative में जाने लगते हैं मतलब गिरने लगते हैं Because उसमें अपने brain में confusion create कर लिया है वो अपनी studies को trust नहीं कर रहा दो बार revision कर लेना तीन बार revision कर लेना ये show करता है कि तुम्हें खुद की पढ़ाई पर भरुसा नहीं है 5 से 6 sample papers कर लेना different different books उठा के कर लेना ये show करता है कि तुम्हें खुद पर भरुसा नहीं है मैंने क्या बोला मैं selective videos लेके आ रहा हूँ मैं selective sample papers लेके आ रहा हूँ जब उसे खुद की पढ़ाई पर भरोसा ही नहीं है ध्यान से सुन रहे हो कि नहीं तो वो कैसे स्कोर कर लेगा दिर इस नो वे वो सामने वाला बंदा स्कोर करेगा तो वहीं पर तुम्हें फाइदा उठाना है तुम्हें कमजोरी पकड़नी है मतलब यही चाहिए ना शेर शिकार करता है एक बार करता है बड़ा करता है दिन भर की फुरसा तो जाती है वो गली महले में नहीं फिरता है कि तस खाले फिर तस खाले नहीं शेर बनो एक बार शिकार करो और फोर दो और तुम्हें भी वही करना है मैं क्यों नहीं तुम्हें हजारों वीडियोस दे के परिशान कर रहा मैं क्यों कह रहा हूँ फिफ्ट अफ में से आउंगा तीन पेपर दूंगा, गेस पेपर दूंगा और वरक्शॉप दूंगा, काम खतम हो जाएगा Compare कर ले ना जब exam सो जाए तो और फिर शाम को 7 बजे इसमें हम cover करेंगे theory क्योंकि smart work smart work ज़रूरी है इसमें हम cover करेंगे accounts मतलब practical क्योंकि इसका combination का कोई तोड़ी नहीं है सुबह कर लो practical शाम को कर लो theory सुबह कर लो practical शाम को कर लो theory इसका आज तक कभी तोड़ नहीं निकला है तो smart work करना है दिमाग चलाना है गधा हमाली नहीं करनी है हाँ आठ के बाद हो सकता है अगर में को थोड़ा जादा पढ़ाना होगा तो 10 बजे एकाद वीडियो और आ जाए करेगा लेकिन हाँ तीन टाइम तो fix मानो 8, 5 और 7 बजे और अगर तुमने ये follow कर लिया मैं बता रहा हूँ के तुम्हें इसके बाद कोई चीज की जरुवत नहीं पढ़ेगी तो मैं सिर्फ एक चीज करनी है और वो ये है मैमीम बनुगा सीरीज को डीटेल में follow करना है और फाइनली कोई जरुवत नहीं है अभी sample paper उठाने की most anticipated questions, most expected questions, most important questions कोई जरुवत नहीं है कोई worksheet से extra extra solve करनी की जरुवत नहीं है जो तुमारे पास content है वो पढ़ो फिफ्ट आफ में से मैमीम बनुगा सीरीज से पढ़ना और मेरे guest paper कर लेना जाद से जादा workshop जो है उसको attend करना है तुम्हे don't forget to attend the workshop day before exam एक दिन पहले exam से एक दिन पहले workshop होगी free of cost होगी उसको attend करना मत भूलना तुम्हें बहुत कुछ पता चल जाएगा जिन्होंने term 1 में attend की थी उनसे पूछो ने कितना फाइदा हुआ था यह registration जो होगा workshop का फिफ्ट आफ में से होगा free of cost है बट registration पहले कराना जरूरी होगा तो तब तब के लिए बहुत सारा प्यार और धन्यवाद